नमस्कार दोस्तों, jassi tech में आप सबका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, कल FINNIFTY की एक्सपायरी होनी है। हम इस वीडियो में FINNIFTY की एक्सपायरी पर भी चर्चा करेंगे, NIFTY BANKNIFTY पर भी चर्चा करेंगे। सोमवार को अगर मार्केट की बात करें तो एक रेंज बाउंड मार्केट रही, खास करके आप अगर देखें तो बैंकिंग सेक्टर, फाइनेंस सेक्टर पर अगर बात करेंगे तो NIFTY ने एक अच्छा खासा अपसाइड भी दिखाया है। अब सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि हमने आज सुबह भी यही बात की थी, एक गैप डाउन थ्योरी पे मैं अक्सर बात किया करता हूँ। गैप डाउन थ्योरी में ये है कि अगर कोई गैप डाउन मिल जाए, आज bank NIFTY में एक छोटा सा गैप डाउन हुआ, या फिर पहले पंद्रह मिनट में पिछले दिन का लो काट दे, जैसे कि आज पिछले दिन के लो को काट के bank NIFTY नीचे गया और काटने के बाद वो रिकवर करे और उसके बाद वो कम से कम दो से तीन कैंडल्स फाइव मिनट्स की, या ये कहिए दस से पंद्रह मिनट उसके ऊपर अगर टिकने लग जाता है तो हम वहाँ से हमारे लिए वो एक बाइंग का लेवल बन जाता है। आज सुबह सुबह आपने ऐसा ही होता हुआ देखा bank NIFTY में और एक बहुत शानदार अपसाइड का मूव आप लोगों ने उसके बाद प्राप्त किया। अपसाइड का मूव प्राप्त करने के बाद आप लोगों को मालूम है कि क्या हुआ, उसके बाद रेंज बाउंड रहा और सिर्फ और सिर्फ प्रीमियम मीटिंग होती रही। और ऐसा कारण ये भी है कि आज क्या था, आज आपको मालूम है कि एक्सपायरी थी। किसकी एक्सपायरी थी? बैंकेक्स की एक्सपायरी थी। तो बैंकेक्स की एक्सपायरी के कारण ऐसा हो जाता है, बहुत बार देखा है। चलिए एक बार देखते हैं bank NIFTY में जो बातचीत हुई थी क्या थी। ये bank NIFTY का मैंने फाइव मिनट्स का चार्ट लगाया है और आप देख सकते हैं कि नौ पंद्रह, ये आपकी नाइन फिफ्टीन वाली कैंडल है, जिसमें आप देख लीजिए नौ पंद्रह वाली कैंडल में के, के बाद बिल्कुल नेक्स्ट कैंडल ने उसका लो तोड़ दिया। लो तोड़ने के बाद आपको दो कैंडल्स जब इसके ऊपर क्लोज करती हुई मिली और उसके बाद क्या शानदार बावन हजार पाँच सौ बीस, पाँच सौ इक्कीस तक आपको लेवल अपसाइड के आते हुए दिखे। उसके बाद वहाँ पर इसने काफी देर तक जो है अटकेलियाँ की और वापस फिर से अपसाइड की ओर गया। तो अपसाइड की ओर हमारा लेवल था fifty two six thirty nine, fifty two six thirty eight, thirty nine पे बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस मिलता रहा। लास्ट में भी तीन बजे के बाद भी एक बार fifty two six thirty nine के पार जाके आया है और क्लोजिंग जो है वो उसके काफी नीचे ही की है। अगर हम क्लोजिंग की बात करें तो फिफ्टी टू फाइव सेवेंटी फोर पर क्लोजिंग हुई है bank NIFTY की। अब bank NIFTY की क्लोजिंग बावन पाँच सौ चौहत्तर पर है, लेकिन अभी भी ये दो सौ बत्तीस तैंतीस पॉइंट्स प्लस में है, डिक्लाइंस में छह हैं और एडवांसेस में भी छह हैं। अब अच्छी चीज क्या है? अच्छी चीज ये है कि एचडीएफसी बैंक जैसा जो बड़ा स्टॉक है, आईसीआईसीआई बैंक जैसा बड़ा स्टॉक जो है वो अब ग्रीन में आ गया। बंधन बैंक भी ग्रीन में है, एयू बैंक और फेडरल बैंक भी ग्रीन में है। प्रॉब्लमेटिक कहाँ है? बैंक ऑफ बड़ौदा न्यूज थी, बैंक ऑफ बड़ौदा पे कुछ टैक्सेशन के इश्यूज हैं, उसके कारण आज सवा डेढ़ परसेंट के करीब टूटा। टूट रहा था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया भी, जो लगभग पौना से एक परसेंट टूटा है। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक भी टूटा, पीएनबी भी टूटा और टूटा है इंडसइंड बैंक भी।
अब दोस्तों जरा एक बार को निफ्टी फिफ्टी पे बात कर लेते हैं। देखिए निफ्टी फिफ्टी पे बिल्कुल क्लियर था। निफ्टी फिफ्टी पे क्या हुआ, क्या कल के लो के नीचे गए? मैंने बिल्कुल क्लियर कहा था अगर चौबीस हजार के ऊपर रहते हैं तब तक हम बाय साइड के बारे में ही रखेंगे। सेल साइड के बारे में हम कब सोचेंगे, तेईस नौ सौ पिचासी के नीचे। आपको ये लेवल्स पहले ही लगे हुए मिल गए होंगे, शायद फ्राइडे या सैटरडे को मैंने जो वीडियो दिया उसमें ही आपको ये वीडियो में लेवल्स लगे हुए मिल गए। Twenty three nine ninety two का लो है और उसके बाद 24,087 आपको मैंने कहा था रेजिस्टेंस मिल सकता है, इसके ऊपर चलेंगे तो हम 24,134 तक आएंगे और उसके ऊपर 24,174 तक के लेवल्स आ सकते हैं। अनफॉर्चुनेटली आज 24,174 हमारा हिट नहीं हुआ। 24,174 अब तक का ऑल टाइम हाई है, अभी तक का ऑल टाइम हाई है और 24,174 आज मुझे आने की उम्मीद थी, लेकिन बैंकिंग ने कुछ निराशा जरूर बैंकिंग के कारण हाथ लगी। अब अगर हम बात करेंगे कि निफ्टी पे कौन-कौन से स्टॉक्स तेज थे उनकी, तो निफ्टी पे इकतीस स्टॉक्स तेज थे फिफ्टी में से और उन्नीस स्टॉक्स डिक्लाइंस में थे। Tech Mahindra, Wipro, Bajaj finance, Grasim India, Ultrachem को ये तेज थे। और वहीं एनटीपीसी सवा दो परसेंट के करीब पिट रहा था, पिट रहा था Eicher Motors, Apollo hospital, State Bank of India और डॉक्टर रेड्डी भी। अब दोस्तों कल को हम लोगों की एक्सपायरी, हम लोगों को एक्सपायरी देखने को मिलेगी फिन निफ्टी की, उस पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन एक बार को ऐसा करते हैं, पहले bank nifty और निफ्टी के लिए कल के लिए लेवल्स पर चर्चा कर लेते हैं। 52,574 पर अब हमारी क्लोजिंग हुई है। 52,656, 52,656 का जो लेवल है, जो आज का हाई है, 52,656 के ऊपर जब तक हम नहीं जाते हम बाई साइड के बारे में नहीं सोचेंगे। उसके बाद हमारा लेवल आता है 52,740 के आसपास का। 52,740 से के बाद अगर अप साइड जाते हैं तो 52,862, 52,970, 972 तक के अपसाइड पे लेवल्स आ सकते हैं। बहुत ज्यादा तेजी हुई थी पीछे और आजकल क्या हो रहा है, कंसोलिडेशन फेज में bank nifty चलता हुआ दिखाई दे रहा है। कंसोलिडेशन अच्छी है, जब फटेगा तो बहुत अच्छा अपसाइड के लिए फट सकता है। वहीं दोस्तों आज आपको लो जो है आपको 52,242 के नीचे का वो बता रखा था, लेकिन आज आपको 52,166, 52,166 का लो आपको पहले पाँच सात दस मिनट में ही आता हुआ दिख गया था। 52,166 के नीचे जाते हैं तो मेरे लेवल्स वही रहेंगे, 52,087, 52,087 के बाद 51,960, 961 तक के लेवल्स एक बार को हमको देखने को प्राप्त हो सकते हैं। अब बात करेंगे निफ्टी फिफ्टी की। निफ्टी फिफ्टी में चौबीस एक सौ इकतालीस पर हमारी क्लोजिंग है, 24,141 पर क्लोजिंग है, बहुत बढ़िया। लेकिन दोस्तों हमको अब कहां से बाय साइड के बारे में सोचना, हमको बाय साइड के बारे में सोचना है जब हम अभी तक के ऑल टाइम हाई, आज का हाई 24,164 है, लेकिन ऑल टाइम हाई क्या है 24,174। 24,174 के ऊपर जब हम चलना स्टार्ट करेंगे तभी बाय साइड के बारे में सोचेंगे। उसके बाद हमारा लेवल आ सकता है 24,220 और 24,220 टूटता है तो 24,256 का लेवल जो है वो हमको प्राप्त हो सकता है देखने के लिए चौबीस दो सौ छप्पन तक का।
ऑन द डाउन साइड तेईस नौ सौ बानवे, twenty three nine ninety two क्या है, ये लो है आज का। अगर हम इसके नीचे जाना स्टार्ट करते हैं तेईस नौ सौ बानवे के, तो हमको यहाँ से एक सेल का सिग्नल मिल जाता है जो हमको तेईस नौ सौ चवालीस, twenty three nine forty four, twenty three eight ninety और twenty three eight forty eight तक के लेवल्स भी हमको दिखा सकता है। अब दोस्तों कल जैसा कि मैंने ऑलरेडी बता चुका है FINNIFTY की एक्सपायरी है। कुछ लोग तो यही चाहेंगे कि भाई FINNIFTY का जीरो हीरो दे दिया जाए। जीरो हीरो पे मैं ऑलरेडी वीडियो दे चुका हूँ, एंड स्क्रीन पे वो आपको वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा, अदरवाइज आप डिस्क्रिप्शन ऑफ द वीडियो में जाके देख सकते हैं, वो आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। FINNIFTY तेईस छह सौ इकतीस, twenty three six thirty one पर हुई है क्लोजिंग, तेईस छह सौ इकतीस पर क्लोजिंग है। अब अगर हम देखें OPTION CHAIN देखें तो आपको दिखाई देगा ट्वेंटी थ्री सिक्स हंड्रेड पे बहुत स्ट्रॉन्ग पुट राइटिंग है, तेईस छह सौ एक बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग बेस है। तेईस छह सौ पचास की क्या स्थिति है, तेईस छह सौ पचास एक टसल जोन है। क्यों टसल जोन है? 18,606 नए कॉन्ट्रैक्ट्स कॉल साइड में लिखे गए हैं और लगभग लगभग अठारह आठ सौ इक्कीस ऑलमोस्ट सिमिलर ही हैं, उतने ही आपको पुट साइड में भी लिखे गए हैं। तो अब यहाँ पर दोनों की टसल चलेगी कि कॉल राइटर्स और पुट राइटर्स कौन विजयी होते हैं। लेकिन अप साइड की अगर बात करेंगे दोस्तों तो ये देख लीजिए कि twenty three six fifty, twenty three seven hundred, twenty three seven hundred की क्या सिचुएशन है। ट्वेंटी थ्री सेवन हंड्रेड पर कॉल राइटिंग तो है, लेकिन कोई ऐसी कॉल राइटिंग हो, ठीक ठाक कॉल राइटिंग ट्वेंटी थ्री सेवन हंड्रेड पर भी बनी हुई है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन हाँ तेईस सात सौ के ऊपर, तेईस सात सौ, सात सौ बीस, अब आप कहेंगे तेईस सात सौ, सात सौ बीस क्यों बोल रहा हूँ, कारण सुन लीजिए, क्योंकि हम तेईस छह सौ पचास पर क्लोज हो रहे हैं और तेईस छह सौ पचास के, के आसपास, तो ट्वेंटी थ्री सिक्स फिफ्टी का सेवेंटी रुपीज के करीब का आपका एलटीपी है। तो यहां से मैं साठ रुपए और रख रहा हूं, यानी कि तेईस सात सौ दस, तेईस सात सौ दस के ऊपर अगर हम चलना स्टार्ट करेंगे तो दोस्तों ये समझ लेना ट्वेंटी थ्री सेवन फिफ्टी पे कोई बहुत अच्छी कॉल राइटिंग नहीं है, हमको सीधा सीधा स्ट्राइक करने को मिल सकता है तेईस आठ सौ, ट्वेंटी थ्री एट हंड्रेड हमारे को स्ट्राइक करने के लिए मिल सकता है। ट्वेंटी थ्री एट हंड्रेड पर कॉल राइटर्स हैं, जी हाँ हैं, लेकिन उसके ऊपर अगर हम चलने लग गए तो अब अभी तक तो ऐसे कोई कॉल राइटर्स उसके ऊपर नहीं दिख रहे हैं। तेईस नौ सौ पे थोड़ी बहुत कॉल राइटिंग जरूर है, लेकिन ऐसी कोई बड़ी कॉल राइटिंग नहीं है। हो सकता है कि तेईस आठ सौ हमने पार किया तो एक शॉर्ट्स जितने भी बन रहे हैं ना पिछले दो तीन दिन से, वो सब शॉर्ट कवरिंग में आ जाएंगे और फिर हम तेईस नौ सौ ही नहीं चौबीस हजार तक भी एक बार को अपसाइड के देख सकते हैं आपका FINNIFTY जाता हुआ। लेकिन ये उस सिनेरियो में जब सब कुछ अच्छा हो। ऑन द डाउन साइड, अगर डाउन साइड की बात करते हैं दोस्तों, तो आपको एक चीज देखने को प्राप्त होगी यहाँ पे डाउन साइड में कि डाउन साइड पे ट्वेंटी थ्री सिक्स हंड्रेड के नीचे अगर हम जाते हैं तो ट्वेंटी थ्री फाइव हंड्रेड से पहले कहीं पर भी कोई बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हो नहीं नजर आता। तेईस पांच सौ एक बहुत अच्छा सपोर्ट है। अगर सुबह सुबह कल मुझे तेईस कोई गैप डाउन मिलता है कोई भी गैप डाउन मिले तो मुझे लगता है कि वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी के तौर पे हो सकता है, प्रोवाइडेड कि अगर वो तेईस छह सौ के नीचे ओपन हो जाए, तेईस पाँच सौ पाँच सौ पचास पे ओपन हो जाए। लेकिन अगर हमने ट्वेंटी थ्री फाइव हंड्रेड भी तोड़ दिया तो दोस्तों it will be like a mayhem and twenty three four hundred, twenty three three fifty तक के लेवल्स भी आ जाएं तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगा। उस केस में बियर्स भारी हो जाएंगे। दोस्तों ये तो हुई बात आपकी FINNIFTY की एक्सपायरी की। एंड स्क्रीन में मैंने जीरो हीरो जो स्ट्रेटजी है वो दे रखी है। एक चीज याद रखिएगा, कल को हो सके जितना हो सके उतनी पोजीशन को हल्की रखिएगा। एवरेजिंग FINNIFTY की एक्सपायरी में या किसी भी एक्सपायरी में कभी नहीं की जाती है। इन द मनी कॉल में ही या इन द मनी ट्रेड में ही, इन द मनी पुट में ही आप बैठिएगा जब भी आपको ट्रेड लेना है। और अगर आपकी कॉल या put out of the money हुई है तो समझ जाइएगा कि आपका स्टॉप लॉस हिट हो चुका है। वैसे तो मैं हर दोस्तों से बात करता हूं तो बताता हूं कि भाई जीरो हीरो इसकी बहुत कारगर है, जो कि मैंने एंड स्क्रीन पर दे रखी है। ये भी याद रखिएगा कि अगला बैच जो है वो आठ तारीख से शुरू हो रहा है, eighth of July two zero two four से। अगर आप में से कोई भी उसको ज्वाइन करना चाहे तो खुशी से कर सकता है। ट्वेल्व डेज का बैच है, टेन थाउजेंड रुपीज उसका फीस है और जो कि आप PhonePe, Paytm, जीपे से पेमेंट कर सकते हैं। नंबर आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, seven eight three four eight seven six seven three six. अगर कोई जानकारी चाहिए तो सेम नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। याद रखिएगा कि हम लोग SEBI registered नहीं है। जो भी बातचीत इस वीडियो में की गई है सिर्फ और सिर्फ Academic तौर पर की गई है, इसको बाय सेल की सलाह के तौर पर ना लिया जाए। बाय सेल की सलाह के लिए आप अपने Financial advisor से बात कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो को आप ऑलरेडी लाइक कर चुके होंगे, नहीं किया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ, और दोस्तों सब्सक्राइब करना तो Jassi Tech चैनल को बनता है ना। शुक्रिया, नमस्कार, धन्यवाद and good luck for finnifty expiry tomorrow.